Good morning children, how are you all doing today? I hope you are doing very good, absolutely fit and fine. मुझे पता है आप सब लोग एकदम अच्छे हैं और इन्जॉई कर रहे हैं. Alright, आज हम कुछ नया सीखेंगे. आप लोग के सब के पास में ये वारी बुक है, जिसके ओपर लिखा है, Enjoy with Picture World. आज हम इसको पढ़ेंगे. पर before I start with this book, पहले मैं इस बुक को शुरू करती हूँ. उसके पहले मैं आपको एक छोट इसी स्टोरी सुनाना चाहती हूँ. Alright, ये स्टोरी है Lord Ganesha की, मापारवती की and Lord Shiv की. एक बार Lord Shiv और मापारवती ने Lord Ganesha से और उनके जो दूसरे ब्रदर थे, कार्केतिके उनसे बोला कि जो आप दोनों में इस competition में first आएगा, वो इस वर्ल्ड में सबसे intelligent कहलाएगा. अब जो कार्तिके और Lord Ganesha थे, जो दोनों ब्रदर्स थे, उन्होंने अपने ममा बापा से पूछा, ये competition कौन सा है? उन्होंने बोला कि जो इस पूरे वर्ल्ड का चक्कर सबसे पहले लगा कि हमारे पास आएगा, वो ही इस competition में first आएगा. अब जो कार्तिके थे Lord Ganesha के ब्रदर, उन्होंने अपना पिकॉक उठाया, उसके उपर बैठे और पूरे वर्ल्ड का चक्कर लगाने के लिए चले गए. पर Lord Ganesha ने सोचा कि मैं क्या करूँ, मैं तो चोटा सा हूँ, मैं तो पूरे वर्ल्ड का चक्कर भी नहीं लगा सकता, then what should I do? Lord Ganesha ने क्या करा? अपने हाथ जोडे, अपने ममा पापा के चक्कर लगाए और उनके पास में आके बैठ गए. तो ममा पापा ने बोला कि आप दोनों में से सबसे ज़्यादा इंटेलिजेंट Lord Ganesha है, because वो जानते हैं कि हमारी फैमली, हमारे ममा पापा कितने important हैं, और वो ये भी जानते हैं कि पूरे वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा जरूरी हमारे लिए वो ही हैं. तो आज जो मैं आपको टॉपिक पढ़ाऊंगी, वो आपकी फैमली के बारे में हैं. ये बुक आप सबके पास में है, हम याली बुक को ओपन करेंगे, और पेज नमबर थ्री पे आएंगे, और इस वाले टॉपिक का नाम है, माइ फैमली, रिपीट विद मी, माइ फैमली, अब हम सबसे पहले इसको स्टार्ट करते हैं, आप उपर देख रहे हैं, तुड़े, I am happy, I am okay और I am sad, तुड़े I am happy, तो हम इस पे ठिक करेंगे, और राइट, तो लेट स्टार्ट विद फैमली, ये एक फैमली है, अब इस फैमली में कौन-कौन होता है, हम ये सारी फैमल के अंदर कौन होता है, मदर, she is a mother, and he is a father, और ये दूनो कौन होते है, mother and father, हम इनको parents बोलते है, again, she is a mother, mother मतलब ममा, he is a father, father मतलब पापा, alright, और ममा और पापा को हम क्या बोलते है, ये हमारे parents होते है, So, the next person who comes in our family is brother, brother का मतलब भाइ, alright, the next person who comes in the family is brother, brother का मतलब भाइ, the next person who comes in the family is a sister, sister का मतलब बहन, alright, the next person who comes in the family is a sister, sister का मतलब बहन, alright, the next person who comes in the family is a sister, sister का मतलब बहन, can be there in your family are grandparents हम सब के पास grandparents होते हैं दादा, दादी, नाना, नानी alright so he is a grandfather मतलब दादा या फिर नाना and she is a grandmother मतलब दादी और या फिर नानी alright now we come to other family members he is uncle uncle कौन होते हैं? ऐसे तो हम बहुत सारे uncles होते हैं आपके neighbors uncle होते हैं पर हम चाचा, मामा, ताउजी इन सब को भी अंकल बोलते हैं alright लेकिन हम अपनी भाशा में उनको चाचा भी बोलते हैं उनको ताउजी भी बोलते हैं और उनको मामा भी बोलते हैं the next person who comes in the family is aunt aunt का मतलब आपकी चाची हो सकती हैं आपकी बुआ हो सकती हैं आपकी मामी हो सकती हैं या आपकी मौसी हो सकती हैं alright then comes cousins cousins कौन होते हैं आपकी uncle और aunt के children जो uncle और aunt होती हैं उनके बच्चों को हम cousins कहते हैं ये भी आपके brother sisters होते हैं, लेकिन ये आपके uncle और aunt के children होते हैं. So we will repeat, mother, father, brother, sister, grandfather, grandmother, uncle, aunt and cousins. आप में से कुछ लोग के पास में brother होगा, आप में से कुछ लोग के पास में sister होगी और आप लोगों में से कुछ के पास में brother और sister दोनों होंगे. Alright, so we have mother and father who are called parents, we have grandfather and grandmother who are called grandparents and this is the family and this is how the family is a complete family. सब को समझ में आ गया, अब सारे बच्चे एक बार इस पूरे के पूरे वर्कशीट को अच्छे से देखेंगे. Grandparents, mother, father, sister, cousins, brothers, इन सब के बारे में सीखेंगे. Alright, हम सारे के सारे family को एक बार फिर से रीट करते हैं. Mother, father, brother, sister, grandfather, grandmother, uncle, aunt and cousins. All right, thank you so much children. We will meet in our next session. Take care, stay safe and stay healthy.